Welcome to question answer channel class ninth English beehive book से जो चैप्टर नंबर सिक्स है my childhood, आज हम करेंगे इसके mcq. तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो सो that आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें। क्वेश्चन नंबर वन देखिए, What bedtime stories did Abdul's mother and grandmother tell the children of the family? Abdul की जो मम्मी थी और दादी थी वो घर के बच्चों को रात को सोते समय कौन सी कहानियां सुनाती थी? रामायण की कहानियां सुनाती थी और लाइफ ऑफ प्रोफेट के प्रोफेट साहब के बारे में बताती थी। सो राइट आंसर होगा D, both A and C. Abdul's friend Shiv Prasanna became, जो शिव प्रसन्न था उनका जो दोस्त वो क्या बन गया था? केटरिंग कॉन्ट्रैक्टर बन गया था सदर्न रेलवेज में। The science teacher promoted, जो साइंस टीचर था वो क्या प्रमोट करता था? A sense of religious unity. वो मतलब अच्छा टीचर था, वो जानता था कि सारे धर्मों में यूनिटी होनी चाहिए। Abdul's father dash Abdul for higher education, किसने एनकरेज किया था? अब्दुल के फादर ने। तो उसको एनकरेज करते थे कि तुमको और आगे पढ़ना चाहिए। Abdul Kalam took his father's permission to study at the headquarters of. Abdul Kalam ने अपने फादर की परमिशन ली कहाँ पे पढ़ाई करने के लिए? रामानंतपुरम में, ठीक है, रामानंतपुरम में। Post second world India's freedom was, अब सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद इतनी हालत, मतलब इतने ज्यादा परेशान हो गए भारत के लोग कि अब भारत की जो फ्रीडम थी वो इमिनेंट थी, मतलब हंड्रेड परसेंट अब तो भारत आजादी लेके ही रहेगा। When Shiv Subramaniam Iyer invited Abdul for the second time, उन्होंने सेकेंड टाइम कब इनवाइट किया? ठीक है, his wife took Abdul to the kitchen and served him food. Children अगर आपने ये चैप्टर पढ़ा है तो जब अब्दुल को पहली बार इनवाइट किया था तो टीचर की वाइफ ने अब्दुल को खाना परोसने से मना कर दिया था कि भाई ये मुस्लिम है, लेकिन उस बाद में जब उन्होंने अपनी वाइफ को समझाया तो सेकेंड टाइम उन्होंने अब्दुल को अपनी किचन में भी बुलाया और खाना भी सर्व किया। Abdul described his science teacher as a rebel. तो यूजली कुछ लोग होते हैं कि भाई हिंदू लोग हैं तो हिंदू हिंदू की बातें करें, मुस्लिम लोग हैं तो मुस्लिम मुस्लिम की बात करें, लेकिन साइंस टीचर जो थे वो ये कहते थे कि सारे धर्मों में यूनिटी होनी चाहिए, सारे धर्म एक है, तो वो संसार के नियमों को नहीं मानते, तो उनको वो कहते हैं कि वो एक रिबेल थे। What was the name of Abdul science teacher? जो साइंस टीचर थे अब्दुल के, उनका नाम क्या था? Shiv Subramaniam Iyer. Next, who was the father of Ramanand Shastri? Ramanand Shastri के फादर कौन थे? Lakshman Shastri.
Who was Shiv Subra Shiv Subramaniam Iyer? यह भी हमने पढ़ लिया, ये अब्दुल कलाम के साइंस टीचर थे, ठीक है, अब्दुल कलाम के जो साइंस टीचर थे वो थे। Abdul Kalam was born in, कैसी फैमिली में बॉर्न हुए थे ये? मिडिल क्लास फैमिली, ना तो ज्यादा गरीब ना ज्यादा अमीर। The name of Abdul Kalam father was, जो इनके फादर थे उनका नाम क्या था? Jainulabdeen. Which symbol represented Abdul Kalam as a Muslim boy? किस बात से पता चल रहा था कि ये एक मुस्लिम बॉय है? Because he wore a cap. आपने देखा होगा मुस्लिम बच्चे जो है कभी वो एक कैप पहनते हैं। The first that earned money for Abdul Kalam was, पहली बार जो उन्होंने पैसा कमाया था वो कैसे कमाया था? वो उन्होंने कमाया था collecting and selling tamarind seeds, है ना। कौन से सीड्स उन्होंने कलेक्ट किए थे? उन्होंने कलेक्ट किए थे इमली के बीज। What was Kalam says during the Second World War? Second World War के टाइम पे वो कितने साल के थे? आठ साल के थे। Which word in the lesson mean unnecessary? Unnecessary का मतलब होता है इनएसेंशियल, जिस चीज की जरूरत ना हो। Where was Kalam's house? Kalam का घर कहाँ पर था? ऑन अ मॉस्क स्ट्रीट, मस्जिद वाली गली में। Why did Kalam's father say Khalil Gibran's word your children are not? ये वाली बात उन्होंने क्यों कही थी? अपनी वाइफ यानी कि अब्दुल कलाम की मम्मी को समझाने के लिए कही थी, to ask his wife not to stop their young son from going out, जब अब्दुल कलाम बाहर जा रहे थे पढ़ाई के लिए। Who spoke Khalil Gibran's word your children? ये वाले वर्ड किसने बोले थे? अब्दुल कलाम के फादर ने बोले थे। गाइज अभी तक ना इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया ना तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज यार एक लाइक कर देना। आपके एक लाइक से एक सब्सक्राइब से बहुत मोटिवेशन मिलता है। तो मैं तीन तक काउंट करूंगा चिल्ड्रन, प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। One two three. I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया। Thank you children. Why did Shiv, uh, Shiv Subramanya serve Kalam himself and sat with him to eat? जो साइंस टीचर थे वो खुद कलाम के साथ बैठे और उनके साथ खाना भी खाया। To avoid any disturbance because of biased behaviour of his conservative wife, क्योंकि उनको ये ल-, ये लग रहा था कहीं ऐसा ना हो कि मेरी वाइफ पिछली बार की तरह इस बार भी कोई गड़बड़ कर दे। Why did the teacher separate Kalam from his friend? जो एक नया टीचर आया था उसने सेपरेट क्यों कर दिया था कलाम को? Because of his own notion of social ranking, religious discrimination. उसको लग रहा था कि मुसलमान बच्चा हिंदू बच्चों के साथ नहीं बैठना चाहिए। Why did Kalam feel sad when he was in fifth standard in elementary school? वो दुखी इस बात से थे, his teacher did not let him sit with his Hindu friends, क्योंकि उसके टीचर ने उसको अपने दोस्तों के साथ बैठने के लिए अलाउ नहीं किया। What did Shamsuddin do? Shamsuddin क्या था? न्यूज़पेपर डिस्ट्रीब्यूट करता था रामेश्वरम में। What kind of person was Kalam? Kalam कैसे बच्चे थे? इंटरप्राइजिंग, जो नई नई चीजें सोचते थे और हार्ड वर्किंग बच्चे थे।
Where did Kalam sell seeds? जो टैमरिंड के सीड्स वो कलेक्ट करते थे वो पास वाली दुकान में जाके प्रोविजन स्टोर में बेच देते थे। Which seeds did Kalam collect? कौन से सीड कलेक्ट करते थे? टैमरिंड यानी इमली के बीज। What does emotional security mean? Emotional security का मतलब है love and care to lead stress free life. In what sense Kalam child secure? क्योंकि उनके पास जरूरत की सारी चीजें थी, पेरेंट का प्यार भी, सपोर्ट भी था, अच्छी सोसाइटी में रहते थे। सो राइट आंसर होगा all. What is essential for round growth according to the lesson? Lesson के हिसाब से पूरी ग्रोथ के लिए क्या जरूरत है? टॉलरेंस की भी जरूरत पड़ती है, एक्सेप्टेंस की भी, ब्रदरहुड की भी और हैप्पीनेस की। सो राइट आंसर होगा all. What is the theme of the story? Theme क्या है? थीम है society, environment and childhood experience shapes one's life. What did Kalam's father teach him? Kalam के पापा ने उनको क्या सिखाई? Honesty and self discipline. What does Professor Kalam talk about in his book? अपनी बुक में वो चाइल्डहुड एक्सपीरियंस के बारे में बताते हैं, अपने पेरेंट्स के बारे में बताते हैं, अपने दोस्तों के बारे में बताते हैं। सो राइट आंसर है all. Where was Kalam born? एक आइलैंड टाउन रामेश्वरम में, जो मद्रास स्टेट में, वहां पे वो पैदा हुए थे। When did Kalam became India's 11th president? 2002 में। चिल्ड्रन ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट में पूछूंगा आपसे। 2002 में वो इंडिया के 11th president बन गए थे। Abdul's father would avoid inessential luxury and comfort. Abdul के फादर ये कहते थे केवल वो चीज खरीदो जिस चीज की जरूरत है, जो जरूरी नहीं है उन चीजों को खरीदना नहीं चाहिए। As per Abdul Kalam's autobiography, he had secured childhood. Who is the narrator of My Childhood के नरेटर कौन है? APJ Abdul Kalam. Kalam was born in a Tamil family में उनका जन्म हुआ था। गाइस इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखूंगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे। When did Kalam become India's 11th president? मैंने बताया था 2000 में, 2001 में, 2003 में या 2002 में। आप चाहो तो अपने आंसर में ए, बी, सी या डी लिख देना, मैं समझ जाऊंगा। सो I hope मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.